हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय हिंदी के ग्रीष्म अवकाश के गृह कार्य को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दिया गया है। बच्चों, आपका ये गृह कार्य 29 मई 2021 के लिए है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, बिना मात्रा वाले नाम शब्द यानी कि संज्ञा शब्द लिखो। एक फूल तो एक फूल, कमल, एक ऋतु, शरद, शरीर का एक अंग, बगल, एक वाहन, बस, एक जानवर, मगरमच्छ, एक पेड़, बरगद, एक मसाला, नमक, एक सब्जी, मटर। अब बच्चों क्वेश्चन है, बताओ मैं कौन हूँ? प्रथम कटे तो दर हो जाऊं, प्रथम यानी कि शुरुआत से कटूं तो दर हो जाऊं, अंत कटे तो बंद हो जाऊं, केला मिले तो खाता जाऊं, बताओ मैं कौन हूं? तो कौन है बच्चों? बंदर। नेक्स्ट है, मेरी पूंछ पर है हरियाली, तन शरीर है मगर सफेद, खाने के हूँ काम आती, अब बोलो मेरा भेद। तो बच्चों ये कौन है? मूली। नेक्स्ट है, हरे पंख वाली, लाल मेरी चोंच, मिर्ची अमरूद मेरी पसंद, मैं हूँ कौन? तो बच्चों किसको पसंद है? तोता को। नेक्स्ट है, आठ पाँव वाला मैं, जाल जैसा घर मेरा, चींटी कीड़े मैं खाता, मैं हूँ कौन? तो कौन है बच्चों? कौन चींटी कीड़े खाता है? मकड़ी। अब है बच्चों खाद्य पदार्थ, आपके भाई या बहन की पसंद का खाना खाएंगे। पेय पदार्थ में ठंडा या चॉकलेट का दूध पिएंगे। परिवार के साथ समय में खेल ठहाका एक्सप्रेस, अपने परिवार के साथ बारी बारी से चुटकुले सुनेंगे। गतिविधि में मम्मी की मदद से भेलपूरी, झालमुरी, फ्रूट चाट या सलाद कोई भी एक बनाएंगे। क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों का वर्ण विच्छेद करिए। पहला उदाहरण है पुस्तक का। पुस्तक का वर्ण विच्छेद कैसे किया गया है? आधा पे और ऊ को मिलाकर वर्ण बना है पू, उसके बाद आधा से, उसके बाद आधा ते और ए को मिलाकर वर्ण बना है ते, फिर आधा के और उसमें ए को मिलाकर वर्ण बनाया है के। तो ये होगा बच्चों पुस्तक का वर्ण विच्छेद। इसी तरीके से हम करेंगे गुलाब शब्द का वर्ण विच्छेद। आधा गे और ऊ को मिलाकर वर्ण बना है गु, उसके बाद आधा ले और आ को मिलाकर वर्ण बना है ला, इसके बाद आधा बे और ए को मिलाकर वर्ण बना है बे। तो इस तरीके से होगा गुलाब शब्द का वर्ण विच्छेद। नेक्स्ट है कोयल। कोयल का होगा बच्चों आधा के और ओ को मिलाकर वर्ण बनेगा को, उसके बाद आधा ये और ए को मिलाकर वर्ण बनेगा ये, फिर बच्चों आधा ले और ए को मिलाकर वर्ण क्या होगा? ले। तो ये होगा बच्चों कोयल शब्द का वर्ण विच्छेद। नेक्स्ट है बस्ता। बस्ता का हम वर्ण विच्छेद कैसे करेंगे? आधा बे और ए को मिलाकर वर्ण होगा बे, उसके बाद आधा से, उसके बाद बच्चों आधा तय और आ को मिलाकर वर्ण बनेगा ता। तो ये होगा बच्चों बस्ता शब्द का वर्ण विच्छेद। नेक्स्ट है चम्मच। चम्मच में हम वर्ण विच्छेद कैसे करेंगे? आधा च और ए को मिलाकर वर्ण होगा च, उसके बाद आधा मैं, फिर बच्चों आधा मैं और ए को मिलाकर वर्ण होगा मैं, फिर आधा च और ए को मिलाकर वर्ण बनेगा च। तो ये होगा बच्चों चम्मच शब्द का वर्ण विच्छेद। इस तरीके से हम सभी शब्दों के वर्ण विच्छेद कर सकते हैं। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.